तो हाय दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Daily Fatafat News में। आप देखने वाले हैं देश जगत की 20 बड़ी खबरें। जी हाँ, सिर्फ Daily Fatafat News पर। तो आइए चलिए देखते हैं दिन भर की और देश जगत की 20 बड़ी खबरें। जम्मू Kashmir के राजनीतिक और सुरक्षा मामलों के विशेषज्ञ कैप्टन अनिल गौर रिटायर्ड ने कहा कि अगर महबूबा मुफ्ती और फारूक अब्दुल्ला जैसे नेताओं के विस्फोटक बयानों पर शिकंजा नहीं कसा गया तो Kashmir में पीएम मोदी चमत्कार नहीं दिखा सकेंगे। स्थानीय नेताओं के अलावा भारत सरकार भी इसके लिए दोषी है। वह इसलिए कि तोड़फोड़ के बयान देने वालों के खिलाफ समय पर कार्रवाई नहीं करती। Kashmir का आम व्यक्ति आज सुख चैन चाहता है, मगर इस राह में कुछ राजनेता ही सबसे बड़ा रोड़ा बन गए हैं। इनके आगे उगलने वाले बयान शांत Kashmir को हिला दे सकते हैं। सूर्यकुमार यादव को जब टीम इंडिया में जगह नहीं दिए जाने के बाद हरभजन सिंह ने अपनी निराशा और गुस्सा जाहिर किया है। उन्होंने सेलेक्टर से अनुरोध किया है कि एक बार उन्हें सूर्यकुमार यादव के रिकॉर्ड को चेक करना चाहिए। उन्होंने कहा कि टीम सिलेक्शन में अलग-अलग लोग के लिए अलग नियम हैं। भज्जी ने ट्वीट करते हुए कहा कि सूर्यकुमार यादव ऐसा क्या करें कि उन्हें टीम में चयन किया जाए। अभिनेत्री Rheachakroborty ने मंगलवार को बॉम्बे हाईकोर्ट में दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की दो बहनों के खिलाफ याचिका दायर की है। उन्होंने कोर्ट से अनुरोध किया है कि दिवंगत अभिनेता की बहन प्रियंका और मीतू सिंह के खिलाफ दर्ज प्राथमिकी को रद्द करने वाली याचिका को खारिज कर दें। Rheachakroborty ने सुशांत सिंह राजपूत की बहन प्रियंका और मीतू सिंह के खिलाफ पिछले महीने मामला दर्ज करवाया था। अभिनेत्री दीपिका पादुकोण की मैनेजर करिश्मा प्रकाश के घर पर आज एनसीबी ने रेड की। सूत्रों के मुताबिक रेड के दौरान करिश्मा के घर से ड्रग्स की कंजम्पशन क्वांटिटी बरामद हुई। करिश्मा को एनसीबी ने समन भेजकर पूछताछ के लिए बुलाया है, लेकिन वो अनट्रेसेबल हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कहा, एमएचए ने आज ऑर्डर जारी किया है, जिसके तहत 30 सितंबर को जारी की गई गाइडलाइंस 30 नवंबर तक प्रभावित रहेंगी। वहीं 30 नवंबर 2020 तक कंटेनमेंट जोन में लॉकडाउन को सख्ती से लागू किया जाएगा। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि फिल्म पद्मावत को रोकने का फैसला उन्होंने ही किया था। शिवराज ने कहा कि उसे रोकने के दौरान जिन नौजवानों पर मुकदमे दर्ज किए हुए हैं, उसे वापस लिया जाएगा। इसके साथ ही पद्मावती की जीवनी को सिलेबस में शामिल किया जाएगा। Congress के अंदर सिंधिया और पायलट दोनों की कहानी ही एक बागी के रूप में निकल कर आई। Congress सोशल मीडिया विंग पहले से ही दोनों के बीच बिकाऊ और टिकाऊ की लड़ाई को पिच करना शुरू कर चुका है। यह सचिन पायलट के Congress में ही रहने और सिंधिया के भाजपा में चले जाने को संदर्भित करता है। Congress सिंधिया को दिखाना चाहती है कि निष्ठा का फल मिलता है और सचिन पायलट को केवल राजस्थान के चेहरे के रूप में नहीं देखा जा रहा है, बल्कि वह उनके राष्ट्रीय नेता भी होंगे। मध्य प्रदेश में प्रचार के बाद पायलट बिहार चुनाव में भी प्रचार करेंगे।
सपा सरकार में तैयार हुए मुलायम सिंह यादव मेडिकल कॉलेज का नाम अब भाजपा सरकार में बदल गया है। अब मेडिकल कॉलेज का नाम National Capital Region Institute of Medical Science हो गया है। भारतीय आयुर्विज्ञान परिषद के अधिग्रहण में शासी बोर्ड एमसीआई नए नाम से प्रमाण जारी किया गया है। नाम बदलने को राजनीतिक कारण से जोड़कर देखा जा रहा है। केंद्र सरकार के ऐलान के बाद मोरेटोरियम का लाभ लेने वाले ग्राहक और लाभ नहीं लेने वाले ग्राहक आरबीआई के आदेश का इंतजार कर रहे थे। अब मंगलवार को आरबीआई ने देश के सभी बैंकों और लोन देने वाले संस्थानों को आदेश दिया है कि ग्राहकों को जल्द से जल्द ब्याज पर ब्याज की छूट का लाभ पहुंचाया जाए। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार को महानार की सभा बिहार में प्रजनन दर कम करने के अपने प्रयासों की बात कही। इसी दौरान लालू प्रसाद यादव का नाम लिए बिना निशाना साधा, किसी को चिंता है, लोग आठ नौ बच्चा पैदा करता है, बेटियों पर भरोसा ही नहीं करता है। कई बेटियां हो गई तब बाद में बेटा हुआ। तेजस्वी ने कहा कि नीतीश ने मेरे परिवार पर बयान देकर एक तरह से प्रधानमंत्री NarendraModi पर निशाना साधा है। मोदी के छह भाई-बहन हैं। नीतीश ने न केवल महिलाओं का अपमान किया बल्कि मेरी मां की भावनाओं को ठेस पहुंचाई। वे मुख्य मुद्दों महंगाई, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी को छोड़कर बाकी सब पर बात कर रहे हैं। खबर ग्वालियर से है। छेड़छाड़ के मामले में आरोपित इंस्पेक्टर का पाँच दिन बाद भी पुलिस पता नहीं लगा पाई है। लगातार फरार होने पर एसपी जल्द इनाम की घोषणा कर सकते हैं। साथ ही उसकी संपत्ति कुर्क भी की तैयारी है। कंपू थाने में पदस्थ तत्कालीन टीआई केएन त्रिपाठी ने स्कूटर छुड़वाने आई महिला से पहले व्हाट्सएप पर चैटिंग की और उसे थाने बुलाकर अपने कैबिन में छेड़छाड़ की थी। इस मामले में पीड़िता ने पुलिस अफसरों से शिकायत की थी, जिस पर पुलिस कप्तान अमित सांघी के निर्देश पर महिला थाने में छेड़छाड़ का मामला दर्ज किया गया था। वहीं पुलिस कप्तान ने आरोपी निरीक्षक को सस्पेंड कर दिया था। फ्यूचर ग्रुप के किशोर बियानी ने कहा कि यदि रिटेल कारोबार को रिलायंस ग्रुप के हाथों बेचने की डील फेल होती है तो कंपनी इस कारोबार को ही बंद कर देगी। रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक सिंगापुर स्थित आर्बिट्रेशन पैनल में अमेज़न की ओर से दाखिल याचिका पर सुनवाई के दौरान फ्यूचर ग्रुप ने अपना पक्ष रखते हुए यह बात कही है। बता दें कि रविवार को ही आर्बिट्रेशन पैनल ने इस डील को फिलहाल रोकने का आदेश दिया है। अमेज़न ने अपनी याचिका में आरोप लगाया है कि रिलायंस के साथ डील करके फ्यूचर ग्रुप ने अपने उसके साथ एक तय की गई शर्तें का उल्लंघन किया है। अमेज़न का कहना है कि फ्यूचर ग्रुप के साथ हुई उसकी डील में यह तय हुआ था कि उसके पास राइट टू फर्स्ट रिफ्यूज होगा।
अनुराग ठाकुर ने कहा, चिराग पासवान पर कोई विश्वास नहीं करता, एनडीए का उनकी पार्टी से कोई लेना-देना नहीं है। इस मौके पर अनुराग ठाकुर ने महागठबंधन के सीएम पद के प्रत्याशी तेजस्वी यादव पर भी निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि लालू के बेटे पर भी भरोसा नहीं किया जा सकता, क्योंकि उन्होंने टुकड़े-टुकड़े गैंग का पक्ष लिया है। चेन्नई सुपर किंग्स टीम के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने खुद अब तक 12 मैचों में एक सौ निन्यानवे रन बनाए हैं। माही भी 39 साल के हो चुके हैं। इसका उनके प्रदर्शन पर असर हो रहा है और ये दिखा भी। अब इस लीग के अगले सीजन यानी आईपीएल 2021 का आयोजन होने में छह महीने का समय है। ऐसे में धोनी सीएसके को लीड करेंगे या नहीं, इस पर काफ़ी चर्चा हो रही है। हालाँकि इस पर धोनी का क्या फैसला है, ये तो वही जानते हैं, लेकिन सीएसके सीईओ काशी विश्वनाथन ने जोर देकर कहा कि एमएस धोनी साल 2021 में भी सीएसके को लीड करेंगे। मुख्यमंत्री शिवराज ने कहा कि अपनी संभावित पराजय से बौखलाकर कांग्रेस के नेता KamalNath और दिग्विजय सिंह आजकल कर्मचारियों और अधिकारियों को धमकी दे रहे हैं। रोज धमकी दी जा रही है कि हम देख लेंगे, निपटा लेंगे, हम निपटा देंगे। आखिर उनका भी आत्मसम्मान होता है। उनके मनोबल को तोड़ने की कोशिश की जा रही है, उनका अपमान किया जा रहा है। धमकाना भी चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन है। इसलिए मैं माननीय चुनाव आयोग से निवेदन करता हूँ कि वह मामले में जांच करें, संज्ञान लें और धमकाने वालों के खिलाफ कार्रवाई करें। रिपब्लिक टीवी और मुंबई पुलिस के बीच जारी तनातनी अभी भी बनी हुई है। आज जब मुंबई पुलिस ने रिपब्लिक की आउटपुट एडिटर सागरिका मित्रा को पूछताछ के लिए बुलाया तो रिपब्लिक के editor in chief Arnab Goswami भी उनके साथ पुलिस स्टेशन गए। अर्नब गोस्वामी अपने कर्मचारियों के प्रति एकजुटता दिखाने के लिए उनके साथ पुलिस स्टेशन जा रहे थे। बिहार विधानसभा चुनाव के साथ ही मध्य प्रदेश और कर्नाटक में हो रहे उपचुनाव में जीत हार की राजनीतिक महत्व भले ही कम हो, क्योंकि सीधे तौर पर राज्य सरकारों पर असर नहीं देखा जा रहा है, लेकिन इसके नतीजे राज्य में बड़े रोचक सवाल खड़े कर सकते हैं और भविष्य की दिशा भी तय कर सकते हैं। मध्य प्रदेश में ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ साथ शिवराज सिंह चौहान की क्षमता और पकड़ की कड़ी परीक्षा होगी। वहीं कर्नाटक में यह तय होगा कि प्रदेश भाजपा के अब तक के सबसे ताकतवर नेता और मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा अपने बेटे को किस हद स्थापित कर पाएंगे। वहीं कांग्रेस में प्रदेश अध्यक्ष डी के शिवकुमार और पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया की अंदरूनी खींचतान का भी जवाब मिलेगा। मोदी सरकार ने जम्मू Kashmir और लद्दाख को लेकर एक और बड़ा फैसला किया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने मंगलवार को इन केंद्र शासित प्रदेशों को लेकर नए कानूनों का नोटिफिकेशन जारी किया है। नए नियम के मुताबिक अब कोई भी भारतीय नागरिक जम्मू Kashmir और लद्दाख में जमीन खरीद सकता है। केंद्र ने 26 कानूनों को निरस्त या बदल दिया है। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने कहा, अर्थव्यवस्था में सुधार के मिल रहे हैं संकेत, लेकिन इस साल नेगेटिव रहेगी जीडीपी ग्रोथ।
आईपीएल का सैंतालीसवां मैच आज सहारा और दिल्ली कैपिटल के बीच में खेला गया। वहीं आपको बतला दें कि पहली पारी में बैटिंग करने उतरी सहारा ने 219 रन दो विकेट पर बनाए 20 ओवर में। वहीं आपको बतला दें कि दूसरी पारी में बैटिंग करने उतरी दिल्ली कैपिटल ने 131 रन ही बना पाई 19 ओवर में। सहारा ने 88 रन से मुकाबला जीत लिया। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।